Hi everyone and welcome back to my channel. तो आज मैं बनाने जा रही हूँ Steamed modak की रेसिपी और ये महाराष्ट्र की ट्रेडिशनल मोदक की रेसिपी है। इसको बोलते हैं ukadichemodak और ये कंपैरेटिवली हेल्दी है क्योंकि इसमें शुगर मैंने सिर्फ एक टीस्पून यूज़ किया है। आप चाहें तो वो भी अवॉइड कर सकते हैं। साथ ही साथ ये फ्राइड नहीं है। तो चलिए शुरू करते हैं इस रेसिपी को बनाना। सबसे पहले एक पैन रखेंगे बिल्कुल लो फ्लेम पर और उसमें मैंने डाला है दो टेबलस्पून वाइट वाला जो तिल होता है उसको हम ड्राई रोस्ट कर लेंगे। अगर आप चाहें तो खसखस का भी यूज़ कर सकते हैं इसकी जगह पर। अब सेम पैन में मैं यहाँ पर डाल रही हूँ घिसा हुआ नारियल, डेसिकेटेड कोकोनट है ये। अगर आप चाहें तो गोले को भी घिस करके ले सकते हैं जो सूखा गोला होता है, या आप चाहें तो ताज़ा जो नारियल है उसका भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो इसको हमें हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेना है। अब इसके बाद मैं ऐड कर रही हूँ आधा कप जैगरी पाउडर यानी गुड़ का पाउडर। अगर ये ना हो तो आप गुड़ को भी घिस के यूज़ कर सकते हैं या आप चाहें तो गुड़ के छोटे-छोटे टुकड़े करके डाल लीजिएगा। उसी के साथ हम ऐड कर देंगे जो हमने तिल भून करके रखा हुआ है उसे भी, और इसको मैश करते रहेंगे ताकि गुड़ अच्छे से मेल्ट हो करके इसके साथ एक मिक्सचर फॉर्म कर ले। इन केस अगर आपका गुड़ इस तरीके से मेल्ट नहीं हो रहा है तो आप उसमें एक से दो चम्मच पानी का भी यूज़ कर सकते हैं। तो अब ये गुड़ अच्छे से मेल्ट हो गया है। यहाँ पर मैं डाल रही हूँ हाफ़ टी स्पून जितना इलायची का पाउडर और मिक्स कर लेंगे और गैस को अब हम कर देंगे बंद और इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब सेम पैन में मैं यहाँ पर डाल रही हूँ एक टीस्पून देसी घी। इसको मेल्ट होने देंगे और अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक कप दूध और साथ में डाल दूँगी एक कप पानी और इसको हमें अच्छे से बॉईल आने देना है। अब आप देख रहे होंगे कि इसमें एक बॉईल आ गया है। अब मैं गैस को कर दूँगी बंद और बंद करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे one and half teaspoon of sugar. अब आप चाहें तो आप इस चीज़ को अवॉइड कर सकते हैं, आप चाहें तो और बढ़ा भी सकते हैं। हाफ़ टी स्पून जितना सॉल्ट। और अब हम इसमें डाल देंगे एक कप चावल का आटा और अभी भी गैस बंद ही है। इसको हम धीरे-धीरे डालेंगे और मिक्स कर लेंगे अच्छे से। मैंने यहाँ पर शुगर और सॉल्ट इसलिए डाला है ताकि जो कवरिंग है इसके चावल के आटे की जो हम ऊपर की बनाएंगे वो फीकी ना लगे। तो आप चाहें तो चीनी की क्वांटिटी अपने हिसाब से आप बढ़ा या घटा भी सकते हैं। तो अभी हमें इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है और एक बार जब ये बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो जाएगा उसके बाद हम गैस को ऑन कर देंगे। तो अभी आप देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो गया। अब मैंने गैस को कर दिया है ऑन और उसके बाद बस एक से दो मिनट हमें इसको और कुक कर लेना है। ज़्यादा ओवर कुक करेंगे तो ये मिक्सचर जो है हार्ड हो जाएगा।
तो इसको इस तरीके से मैश करते हुए आप कोई भी स्पैचुला वगैरह यूज़ कर सकते हैं। इस तरीके से हमें एक इसका सॉफ्ट मिक्सचर बना लेना है। ट्रेडिशनली इसमें दूध नहीं जाता है, पानी से बनाया जाता है, लेकिन मैंने यहाँ पर दूध यूज़ किया है ताकि इसका जो फ्लेवर है वो और बढ़ जाता है। अब मैंने गैस को बंद कर दिया था और बंद करके मैंने इसको ढक करके छोड़ दिया था पाँच से सात मिनट के लिए। अब हम इसको एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और हाथों में पानी लगा करके हम इसको एक डो बनाना इसका स्टार्ट करेंगे। बहुत ज़्यादा गर्म हो अगर मिक्सचर तो थोड़ा सा हल्का सा गुनगुना होने तक के लिए छोड़ दीजिएगा, पर ध्यान में रखिए कि मिक्सचर बिल्कुल ठंडा नहीं होना चाहिए। जब ये गुनगुना रहे तभी आपको इसे डो बनाना है और बीच-बीच में हाथ को आप पानी से गीला कर सकते हैं। अब मैंने यहाँ पर आधा चम्मच देसी घी का यूज़ किया है। वापस इसको मैश करेंगे, नीट करेंगे इसको और बाद में आधा चम्मच देसी घी और लगा करके हम फाइनली इसका एक डो बना लेंगे। तो यहाँ पर आप देखिए मैंने यहाँ पर ये डो बना के रेडी कर लिया है और ये स्टफिंग भी हमारी ठंडी हो चुकी है। तो चलिए इससे मोदक बनाना स्टार्ट करते हैं। तो अब मैंने यहाँ पर एक इस तरीके का मोल्ड लिया हुआ है, ये बड़े साइज़ का मोल्ड है, आप कैसा भी मोल्ड यूज़ कर सकते हैं। और इसको हमें घी से थोड़ा सा ग्रीस कर लेना, बहुत हल्का हल्का सा घी लगाना है। और वैसे इसको ट्रेडिशनली जो है हाथों से बनाया जाता है, बट हाथों से बनाना थोड़ा डिफ़िकल्ट हो सकता है क्योंकि हर कोई नहीं बना पाता है। तो इस वजह से मैंने आपको मोल्ड से बनाना बताया है और फिर किसी video में मैं आपको इसको हाथ से भी बनाना ज़रूर से बताऊंगी। तब मैंने थोड़ा सा पोर्शन इसका आटे का ले लिया है और इसको अब हम अंदर की तरफ प्रेस करेंगे। ध्यान में क्या रखना है कि जो इसकी आउटर कवरिंग हम बना रहे हैं ये बहुत ज़्यादा मोटी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अगर ज़्यादा मोटी होगी तो आपको खाते वक्त आटे का टेस्ट ज़्यादा आएगा रादर देन फिलिंग का। तो कोट इसकी जो आउटर कवरिंग है वो आप पतली ही रखिएगा। और अब हम इसे स्टफ़ कर देंगे जो हमने स्टफिंग बनाई है उससे। फिंगर की हेल्प से इसको बिल्कुल अच्छे से अंदर तक प्रेस कर दीजिएगा। और आप चाहें तो आप स्टफिंग में किसी भी तरीके के ड्राई फ्रूट्स वगैरह का भी यूज़ कर सकते हैं। तो अब ये फिल हो गया है। अब मैंने हाथों को थोड़ा सा गीला किया है और थोड़ा सा एक पोर्शन लेकर के हम इसके ऊपर से हम इसे कवर कर देंगे। अगर कभी भी आपको ऐसा लगता है कि आटा आपका ड्राई हो रहा है या मैनेज नहीं हो पा रहा तो उसमें थोड़ा सा आप पानी वाले हाथ करके और उसको वापस से गूंद लीजिएगा, तो ये वापस से ठीक हो जाएगा ये आटा। और साथ ही साथ एक एक मोदक बनाते जाइएगा और आटे को हमेशा कवर करके रखिएगा, अदरवाइज़ आटा जो है वो थोड़ा सा ड्राई हो सकता है। तो चलिए अब हम इसे ओपन करके देख लेते हैं। तो ये देखिए हमारा बहुत ही अच्छा सा एक मोदक बन करके तैयार हो गया है। थोड़ा बहुत शेप को हम सही कर लेंगे।
तो ये मोदक हमारा बन करके रेडी हो गया है फटाफट से। और इसी तरीके से और भी मोदक मैं बना लूँगी। अब यहाँ पर मैंने एक इस तरीके का स्ट्रेनर लिया हुआ है और उस पर मैंने थोड़ा सा देसी घी ग्रीस कर लिया है। मैं इसी पर रखते जाऊँगी क्योंकि ये मोदक मैं बिना स्टीमर के बनाने वाली हूँ। यहाँ पर अभी भी इतनी क्वांटिटी स्टफिंग की और कवरिंग की बची, इससे कम से कम छः से सात और बन जाएँगी तो अच्छी खासी क्वांटिटी बन जाएगी इस मटेरियल में। अब मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई को रखा हुआ है गैस पर, उसमें एक रिंग रखी है थोड़ा सा पानी डाल करके और इस स्ट्रेनर को हम इसके ऊपर रख देंगे। मेक श्योर कि पानी का लेवल इतना हो कि वो रिंग के नीचे ही रहे, वो स्ट्रेनर को टच ना करे। और अब हमें इन्हें स्टीम कर लेना है कवर करके। तो करीब पंद्रह मिनट के लिए हाई टू मीडियम फ्लेम के बीच में हम इसको स्टीम करेंगे। तो फ्लेम का ध्यान रखेंगे कि हाई टू मीडियम के बीच में रहेगा। पंद्रह मिनट के बाद हमारे मोदक जो हैं वो बिल्कुल अच्छे से स्टीम हो गए हैं और अब हम गैस को बंद कर लेंगे। अब मैंने इनको निकाल लिया और चलते थोड़े से डेकोरेशन पार्ट की तरफ। तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा केसर पानी में घोल करके रखा हुआ है और हल्का सा उसमें फूड कलर भी येलो वाला डाल दिया था। और आप चाहें तो आप दूध का भी यूज़ कर सकते हैं, आप दूध में भी इनको केसर को भिगो करके रख सकते हैं। तो इस तरीके से इसको हम डेकोरेट कर लेंगे केसर वाले पानी से और अब हम इसकी प्लेटिंग करना स्टार्ट करते हैं। मैंने स्ट्रेनर पर इस पानी को इसलिए डाला था ताकि जितना भी एक्सेस पानी हो वो नीचे चला जाए। अब मैं यहाँ पर गार्निश कर रही हूँ थोड़े से पिस्ता से, और अगर गार्निशिंग नहीं चिपक रही है तो आप थोड़ा सा घी भी डाल सकते हैं इसके ऊपर, मेल्टेड घी, और बाद में थोड़े से बादाम से भी मैं गार्निश कर दूँगी। ट्रेडिशनली ये मोदक्स के ऊपर जो है देसी घी भी डाला जाता है, तो देसी घी डाल करके भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और जो बचे हुए सैफरन स्ट्रैंड्स थे उनसे मैं इसको डेकोरेट कर लूँगी। तो हमारे मोदक बन कर के रेडी हैं। अब मैं एक मोदक आपको काट करके भी दिखा देती हूँ। ये देखिए अंदर से जो फिलिंग है वो बहुत अच्छी खासी भरी हुई है और कवरिंग इसकी पतली है। तो I hope कि आज की ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इसको लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा। जो लोग नए हैं मेरे चैनल पर, make sure you subscribe to my channel. See you till then, stay blessed, keep watching my videos and bye bye from me.